दोस्तों, हमने एक सर्वे करवाया था जिसमें 56% लोगों का कहना था कि वो जानना चाहते हैं कि ऑनलाइन सेकंड इनकम कैसे जनरेट कर सकते हैं और वो इनकम ऐसी हो जो रेगुलर हो, जो पैसिव हो, जिससे हम रेगुलर एवरी मंथ पैसा कमा सके और जिसके ऊपर आप रिलाई कर सको। तो आज ऐसी एक मेथड्स के ऊपर बात करने वाला हूं और ये रियली मैं यूज कर रहा हूं, आपको दिखाने वाला हूं। मैं YouTube की बात कर रहा हूं और यहां पर सबसे पहले मैं आपको रिजल्ट दिखा देता हूं कि कितने पैसे कमाए जा सकते हैं मंथली। तो यहाँ पे हम चलते हैं मेरे यूट्यूब स्टूडियो के ऊपर में और यहाँ पे मैं आपको मेरी मंथली इनकम दिखा देता हूँ कि अभी से दो साल से लेके अभी तक मेरी मंथली इनकम क्या रही है। वैसे मैं काफ़ी सालों से इसको यूज़ कर रहा हूँ, बट मैंने हार्डली इसको दो साल से थोड़ा सीरियसली लेना चालू किया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं एनालिटिक्स में जाता हूँ, मैं थोड़ा सा आपको पहले ओवरव्यू देते था, उसके बाद बताता हूँ कि ये सब चीज़ कैसे की जाती है, इसमें क्या क्या पैरामीटर्स रहते हैं, सारी चीज़ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आपको भरपूर नॉलेज मिलने वाला है। और अगर आप रियली अपनी सेकेंड इनकम जनरेट करना चाहते हैं एक रुपया दिए बिना YouTube के ऊपर से, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए। और ऐसे ही वीडियोस मैं बनाता रहता हूं, तो सब्सक्राइब भी अगर आप चाहे तो कर सकते हैं चैनल को। यहाँ पे रेवेन्यू सेक्शन में जाते हैं और यहाँ पे आप मेरी मंथ वाइज इनकम देख सकते हैं। चलिए इसको पहले बंद कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जनवरी मंथ में उनतीस हज़ार, फरवरी में अट्ठाईस हज़ार, मार्च में बीस हज़ार, तेरह हज़ार, बाईस हज़ार और अभी ये जून महीना चल रहा है, ये रेगुलर इनकम दे रहा है। और अगर आ, मैं यहाँ पे आ, करता हूँ लाइफ टाइम की मेरी मंथली इनकम जो अभी तक मैंने कमाया है अराउंड दो लाख दस हज़ार रुपये, क्योंकि ये हार्डली मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने यहाँ से थोड़ा सा सीरियसली लेना चालू किया था। और यहाँ से आप देख सकते हैं मेरी जो इनकम थी पर डे की वो थोड़ी सी बड़ी थी, दो हज़ार बाईस से अभी तक कंटिन्यूअस चल रहा है। तो अगर आप सीरियस है, रियली सीरियस है सेकंड इनकम जनरेट करने के लिए ऑनलाइन, तो आप YouTube से पैसा, बहुत पैसा कमा सकते हैं। यहाँ पे मैं हार्डली मेहनत करता हूँ, बहुत ज़्यादा वीडियोस नहीं बनाता हूँ क्योंकि मैं जॉब भी करता हूँ, तो आ, इसके लिए यहाँ पे जो इनकम है वो फ्लक्चुएट होती रहती है। मुझे जब टाइम मिलता है तब मैं वीडियो बनाता हूँ, बट थोड़ा सा क्वालिटी रहता है मेरा वीडियो में। बट अगर आप रियली कंसर्न है, आप रियली एक सेकंड मौका चाहते हैं और आप रियली घर पे बैठ के कुछ इनकम कमाना चाहते हैं, या आप जॉब कर रहे हैं और आपके पास काफ़ी फ्री टाइम पड़ा रहता है तीन चार घंटे का, या वीकेंड के अंदर कुछ करना चाहते हैं, तो आप इसके ऊपर रिलाई कर सकते हैं। एक पैसिव इनकम का सोर्स है जिसमें आप घर पे बैठकर सोते सोते पैसा कमा सकते हैं। आपके वीडियोस देखे जाते हैं, आपके वीडियोस देखे जाएंगे और उसके ऊपर पे आप पैसा कमाएंगे। और ये सारी चीज़ कैसे होती है, सारी प्रोसेस कैसे होती है, ये आज आपको इस वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं। सबसे पहले और एक चीज़ दिखा देता हूं। यहाँ पे आप फिर से ले चलता हूं आपको एनालिटिक्स के अंदर और रेवेन्यू के अंदर आपको एक वीडियो दिखाता हूं। यहाँ पे आप देखिए ये वाला वीडियो, ये वाले वीडियो को अगर हम क्लिक करते हैं तो इसकी आपको थोड़ी सी अर्निंग दिखाना चाहता हूं मैं। यहाँ पे आप देखिए सिंस पब्लिश, ये एक वीडियो ने अठहत्तर हज़ार रुपये कमा के दिए हैं सिर्फ एक वीडियो ने, और ये अभी भी मुझे कमा कर दे रहा है। हर घंटे में 200-200 व्यूज़ ला के ये मुझे दे रहा है। तो यहाँ पे एंडलेस अपॉर्चुनिटी, अगर आपके एक दो वीडियो भी चल गए ना आपकी इनकम बहुत अच्छे से चलने वाली है। और आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि मेरी जो टोटल इनकम आ रही है उसमें ये जो दो तीन वीडियो है ये काफ़ी अच्छे से काम कर रहे हैं, जिसमें आप देखिए ये चार वीडियो जो है बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ कैसे होती है ये आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अगर आपको पसंद आएगा तो लाइक जरूर कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं यहाँ पे सेकंड इनकम के सोर्सेज के साथ साथ आपको पर्सनल इन्वेस्टमेंट टिप्स भी देता रहता हूँ ये चैनल के ऊपर में। तो चलिए सबसे पहले चालू करते हैं कि आपको YouTube के ऊपर करना क्या रहता है। सबसे पहले आपको करना है, आपको एक चैनल बनानी है। अपनी चैनल बहुत ही इजीली बन जाती है। आप YouTube के ऊपर में जैसे ही गूगल अकाउंट से लॉगिन करते हैं तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप youtube.com के ऊपर जाएंगे तो आपको सिंपली यहाँ पे ऐसा कुछ इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे जो प्रोफाइल का पिक्चर है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप देखेंगे your channel करके एक टैब आ जाएगा, आप इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं, या आपको अगर आपकी चैनल ऑलरेडी बनी हुई है तो आपको YouTube स्टूडियो करके यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा, आप इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप YouTube स्टूडियो के ऊपर क्लिक करते हैं आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां पे मोटा-मोटी आपके चैनल का एनालिटिक्स दिखता है, जिसमें 28 दिन में आपके कितने सब्सक्राइबर्स बने हैं वो यहाँ पे दिखाई जाता है, 28 दिन में आपके टोटल व्यूज़ कितने आए हैं, वॉच टाइम कितना हुआ है और एस्टिमेटेड रेवेन्यू कितना है। स्टार्टिंग के दिनों में जब आप शुरू करते हैं अपना YouTube कैरियर, आपको अर्निंग का सोर्स नहीं दिखाई देता, आपको वीडियोस बनाने होते हैं, क्योंकि अर्निंग के लिए कितने क्राइटेरिया रहते हैं वो भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप वीडियोस दिखाई जाते हैं, आपकी जो लेटेस्ट कमेंट्स होती है वो दिखाई जाती है, आपके रिसेंट सब्सक्राइबर्स है वो दिखाए जाते हैं, अगर आपने कोई पोल करवाया है वो यहाँ पे दिखाया जाता है, आपके रिसेंट वीडियोस जो आपने पब्लिश किए हैं वो यहाँ पे दिखाए जाते हैं, और लास्ट वीडियो जो आपने पब्लिश किया उसका जो परफॉर्मेंस है, कितने व्यूज़ आए हैं, वो सारी चीज़ यहाँ पे दिखाई जाती है। अब आपको यहाँ पे क्या करना रहता है, तो दोस्तों YouTube के ऊपर में आपको सिर्फ वीडियो पब्लिश करने होते हैं। वीडियोस मेनली दो टाइप में आते हैं। पहला वीडियोस आता है हॉरिजॉन्टल, जो अभी आप देख रहे हैं ऐसा वीडियोस, और दूसरे वीडियोस होते हैं शॉर्ट्स वीडियोस। आप यहाँ पे देखेंगे ये शॉर्ट्स वीडियोस है जो यहाँ पे मैंने अभी एक दिन पहले पब्लिश किया था, और अगर आप इसको देखेंगे आपको ये वर्टिकली दिखेंगे, जो मोबाइल में हम लोग देखते हैं शॉर्ट्स, ऐसे वीडियोस दिखेंगे। और ये वाला जो वीडियोस है, ये वाले वीडियोस होते हैं हॉरिजॉन्टल वीडियोस जो sixteen by nine frame rate में आते हैं, जो अभी आप देख रहे हैं। तो ज़्यादा अर्निंग का सोर्स किस में है, तो देखिए आपका चैनल का पर्पस सही होना चाहिए कि आप हॉरिजॉन्टल वीडियोस बनाना चाहते हैं या वर्टिकल वीडियोस। वर्टिकल वीडियोस में अर्निंग बहुत कम होती है, कितनी होती है वो भी आपको दिखा दूंगा अभी, बट हॉरिजॉन्टल वीडियोस जो अभी आप देख रहे हैं उसमें अर्निंग बहुत ही ज़्यादा होती है। तो इसीलिए आपको सबसे पहले ये डिसाइड करना है कि मुझे किस टाइप के वीडियोस बनाने हैं। जनरली जो वर्टिकल वीडियोस होते हैं मोबाइल वाले वो एक मिनट के मैक्सिमम टाइम फ्रेम पे बनते हैं, और हॉरिजॉन्टल वीडियोस है उसके लिए कोई भी टाइम फ्रेम नहीं है, आप छः मिनट से लेके दो मिनट, तीन मिनट से लेके बीस मिनट तक का वीडियोस बना सकते हैं। अब वीडियोस के लिए टॉपिक कहाँ से पसंद करें, तो उसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया था, बहुत सालों पहले बनाया था, तीन चार साल पहले। वो वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसमें मैंने आपको करीबन 50 टॉपिक बताए हैं कि आप कौन से टॉपिक के ऊपर अगर चैनल बनाते हैं, YouTube के ऊपर वीडियोस बनाना चालू करते हैं तो आपको जल्दी सक्सेस मिलेगी, आपकी चैनल जल्दी वायरल होगी और आपको ज़्यादा व्यूज़ मिलेंगे। अब बात करते हैं कि आप वीडियोस तो बनाने लगे, आपने वीडियोस डालना चालू कर दिया, बट वीडियोस पे व्यूज़ कैसे लाए? देखिए, शुरुआती दिनों में व्यूज़ लाने में बहुत ही दिक्कत होगी। अब मैं यहाँ पे आपको थोड़ी सी चीज़ दिखाने वाला हूँ कि मेरे जो शुरुआती वीडियोस थे वो शुरुआती वीडियोस में व्यूज़ कैसे आते थे। तो दोस्तों आप देखिए, ये मेरा सबसे पहला वीडियो है जो फाइनेंस की चैनल के ऊपर मैंने बनाया था। मैंने सिलेक्ट किया था टॉपिक कि मुझे पर्सनल इन्वेस्टमेंट पे वीडियोस बनाने हैं क्योंकि मुझे उसमें काफ़ी रुचि है। तो यहाँ पे ये मेरा पहला वीडियो, आप देख सकते हैं ये पहले वीडियो पे कितने व्यूज़ आए, 173। जब मैंने ये डाला था तब तो दो तीन हार्डली व्यूज़ आए थे। उसके बाद में जैसे जैसे मेरी चैनल पे व्यूज़ आने लगे, सब्सक्राइबर्स बढ़ने लगे, उस टाइम पे यहाँ पे व्यूज़ बढ़ने लगे, क्योंकि ये पुराने वीडियोस भी रैंक में जाते हैं तो उसके व्यूज़ बढ़ने लगे। आप देखिए ये मेरे शुरुआती जो चार पांच वीडियोस है उसके ऊपर आप व्यूज़ देखिए, बहुत ही कम व्यूज़ आएंगे। तो स्टार्टिंग में जब आप वीडियो डालना चालू करते हैं आपके व्यूज़ काफ़ी कम हो सकते हैं, तो उससे घबराएं मत, आपको वीडियोज़ डालते रहने डालते रहने। शुरुआत में जो व्यूज़ आते हैं वो आपके सर्च इंजन से व्यू आते हैं, यानी कि सर्च से व्यू आते हैं। जनरली व्यूज़ जो है मैक्स मेनली तीन तरह से यहाँ पे व्यूज़ आते हैं आपके वीडियो के ऊपर। पहला चीज़ है कि YouTube के ऊपर मान लीजिए यहाँ पे मैं YouTube टाइप करता हूँ तो यहाँ पे मान लीजिए कोई विजिटर यहाँ पे सर्च बॉक्स के अंदर कुछ भी चीज़ सर्च कर रहा है। मान लीजिए मैंने सर्च किया Wealth Guruji और ये सर्च टर्म जो मैंने सर्च किया और यहाँ पे मेरा वीडियो आया और इसके ऊपर किसी ने क्लिक किया तो वो होता है सर्च से जो व्यूज़ आते हैं। तो इस तरह से जो व्यू आते हैं वो सर्च व्यू हो गए। दूसरे व्यूज आते हैं कि आप मान लीजिए सर्फिंग कर रहे हैं, जैसे यहाँ पे ऐसे मैं नीचे नीचे जा रहा हूँ और मेरा कोई वीडियो यहाँ पे दिख गया, या भाई ये भाई साहब का वीडियो दिख गया या इसका वीडियो दिख गया, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो इसका जो व्यू आएगा वो आज आएगा ब्राउजिंग व्यू, इसको बोलते हैं ब्राउजिंग व्यू। तो ये एक दूसरा तरीका हो गया जिससे ब्राउजिंग से भी आपको व्यूज आते हैं। और तीसरा व्यूज जो आता है वो आता है रिकमेंडेशन व्यू। मान लीजिए ये मैंने वीडियो खोल लिया और मैं ये वीडियो देख रहा हूँ और यहाँ पे मान लीजिए मुझे इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, बट यहाँ पे मैं साइड में जाके देख रहा हूँ तो यहाँ पे दूसरे वीडियोस भी दिख रहे हैं, आप ये देख सकते हैं। तो ये रिकमेंडेड वीडियोस हो जाते हैं। तो दोस्तों स्टार्टिंग में जब आप वीडियोस बनाते हैं तो आपके जो व्यूज होते हैं आपको फोकस करना है कि सर्च इंजन से जितने हो सके उतने ज़्यादा व्यूज आए, क्योंकि ब्राउज फीचर्स और रिकमेंडेशंस में जाने के लिए आपके पास कुछ सब्सक्राइबर बेस का होना जरूरी है। और सब्सक्राइबर्स तभी बनते हैं जब आपके व्यूज जो है वो ज़्यादा आते हैं। जितने ज़्यादा व्यूज बढ़ेंगे, जितने ज़्यादा लोग आपके वीडियोस के ऊपर आएंगे, वो ज़्यादा इन्फ्लुएंस होंगे और आपकी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। मान लीजिए मैं यहाँ पे कोई एक वीडियो ओपन कर लेता हूं और यहाँ पे थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि अगर मैं कोई वीडियो के ऊपर यहाँ पे मान लीजिए ये वीडियो मुझे अच्छा लगा, इस वीडियो के ऊपर मैंने क्लिक कर लिया और मैं ये वीडियो देख रहा हूँ।
और इस वीडियो को देखते देखते मुझे लगा कि यार ये अच्छा वीडियो है और मुझे इसी टॉपिक में रुचि है और ऐसे ही वीडियोस मुझे चाहिए। और ये बंदा बोल भी रहा है कि अगर आपको ऐसे वीडियोस चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो यहाँ पे जो सब्सक्राइब का बटन है, अगर आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं तो आप इस चैनल के साथ में सब्सक्राइब हो जाते हैं। और फिर जब ये बंदा कभी भी नया वीडियोज़ डालता है तो आप जब भी ब्राउज करेंगे आपको वो वीडियो दिखने वाला है, चाहे आप इसे सर्च करें या ना करें। तो ब्राउज फीचर्स में जाने के लिए आप इंपॉर्टेंट है कि आपका वो जो बंदा है वो सब्सक्राइब करना चाहिए आपकी चैनल को। तो सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे तभी आपके ऐसे वीडियोस जो है वो रैंक में जाएंगे या ब्राउज फीचर्स में जाएंगे। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट ये बनता है कि जब शुरुआती दिनों में आप चैनल चालू करते हैं, आप फोकस करिए जितना ज़्यादा हो सकता है अच्छा कंटेंट बनाने के लिए और सब्सक्राइबर्स बेस को बढ़ाने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे सब्सक्राइबर्स बढ़ाने के लिए लोग शॉर्टकट भी अपनाते हैं। ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशंस है जहाँ पे लोग सब्सक्राइबर्स को खरीद लेते हैं, लेकिन ऐसे सब्सक्राइबर्स डेड माने जाते हैं क्योंकि ये सिर्फ सब्सक्राइब करके चले जाते हैं। बट लाइव सब्सक्राइबर्स आपको चूज करने हैं जो एक्टिव सब्सक्राइबर्स है, जो वीडियोस को देखते हैं, YouTube चलाते हैं और YouTube पे ऐसे वीडियोस जो होते हैं उसको देखते हैं, जिसको रियली रुचि है आपके वीडियो में, ऐसे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तभी आपके व्यूज जो है यहाँ पे बढ़ने वाले हैं। चलिए अब आपको बताता हूं कि आप जब वीडियोस डालते हैं तो उसमें आपको किस किस चीज की ध्यान रखनी है। सबसे पहले वीडियोस को एंगेजिव बनाना है। तो वीडियो ज़्यादा रैंक में कैसे जाता है? देखिए दोस्तों, YouTube का जो एल्गोरिदम है बहुत ही शातिर एल्गोरिदम है। YouTube का एल्गोरिदम कैसे काम करता है, ऐसे ही नहीं कोई भी वीडियो को रैंक में भेज देता है। तो YouTube का एल्गोरिदम काम करता है स्पेसिफिकली यूजर जो भी उसको वीडियो को जो देख रहा है उसका एक्सपीरियंस कैसा रहता है उसके ऊपर में। अब जो यूज़र है या जो जो आपके वीडियोस को देख रहा है उसका एक्सपीरियंस को YouTube कैसे भापता है, तो उसके लिए दो तीन तरीके हैं। सबसे पहला तरीका है कि वो आपका जो पर्टिकुलर वीडियो है वो व्यू व्यूअर कितने टाइम तक देखता है वो इंपॉर्टेंट होता है, उसको बोलते हैं वॉच टाइम। तो वॉच टाइम में मान लीजिए कोई एक व्यूअर है, कोई एक वीडियो है जिसको व्यूअर मान लीजिए छः मिनट का वीडियो है, तीन मिनट तक देख रहा है, तो उसमें 50% वॉच टाइम आ गया, मतलब 50% टाइम वो पूरा वीडियो देखा जा रहा है। और दूसरा एक वीडियो है जो छः मिनट का है और वो सिर्फ एक मिनट देखा जा रहा है और एक मिनट के बाद लोग उसमें से चले जा रहे हैं। तो बताइए कौन सा वीडियो अच्छा है? होपफुली और ज़्यादातर यही वीडियो अच्छा रहेगा क्योंकि इसमें लोग आधा मतलब तीन फिफ्टी परसेंट टाइम तीन मिनट तक होल्ड कर रहे हैं YouTube के ऊपर में वो वीडियो देखा जा रहा है। तो YouTube का एल्गोरिदम यही बोलता है कि जितना ज़्यादा आपका वीडियोस देखा जाएगा उतने लोग ज़्यादा हमारे प्लेटफॉर्म पर रहेंगे, YouTube पे रहेंगे और वही वीडियो को हम प्रायोरिटी देंगे, दूसरे लोगों को भी दिखाएंगे, दूसरे लोगों को भी सजेस्ट करेंगे। तो आपका वीडियो थोड़ा एंगेजिव होना चाहिए, उसके लिए बहुत सारे तरीके आप अपना सकते हैं।
एंगेजिंग वीडियो बनाने के लिए आप चाहे तो अलग से मुझे बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मैं आपको बता दूंगा, बट सिंपली अगर आपको बताऊं तो आप किसी एक टॉपिक पर ऐसा वीडियो बनाएं जिससे लोग उसको कंप्लीटली देखें, पूरा देखें। उसके लिए आप कुछ टेक्स्ट वगैरह इफेक्ट्स डाल सकते हैं, कुछ स्टोरी दिखा सकते हैं, स्टोरी लाइन बता सकते हैं जिससे लोग ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाए। सिर्फ बोलना नहीं है, आप कुछ उसमें इमेजेस दिखा सकते हैं, कुछ वीडियो क्लिप दिखा सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो आप कर सकते हैं। और मैं जो 50 टॉपिक की बात कर रहा हूँ वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसमें आप देख लीजिएगा बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स है जिसके ऊपर में आप वीडियो बना के इमीडिएटली अपनी जो चैनल है उसको रैंक करवा सकते हैं। इसके साथ भी सिर्फ इतने से काम नहीं होता है कि आप सिर्फ अच्छा एंगेजिंग वीडियो बना ले, आपको यहाँ पे देखनी होती है दो चीज़ जो मेनली काम आती है। मान लीजिए ये टर्म यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ और मैं यहाँ पे देख रहा हूँ बहुत सारे वीडियोस, ठीक है। तो ये जो चीज़ है, मान लीजिए इसमें मैंने 100 वीडियो देखे, अब मैं किस पे क्लिक करूंगा तो सबसे पहली मेरी नज़र कहाँ पे जाती है, मेरी नज़र जाती है ये जो थंबनेल होती है इसके ऊपर में, और दूसरी जाती है टाइटल के ऊपर में। तो ये दो चीज़ ऐसी है जो व्यूअर को अट्रैक्ट करती है कि मैं इसके ऊपर क्लिक करके देखूं। तो आपकी जो ये थंबनेल है, ये जो फोटो है, ये जो थंबनेल है, ये इतनी अट्रैक्टिव होनी चाहिए जिससे लोग उसके ऊपर क्लिक करने को मजबूर हो जाए कि यार इसमें है क्या, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है कि ये जो टाइटल है, ये टाइटल बहुत अच्छा होना चाहिए। टाइटल में क्लियर कट आपका वीडियो का टॉपिक लिखा होना चाहिए जिससे लोग अट्रैक्ट होकर इसके ऊपर क्लिक करें। तो ये दो चीज़ कैसे होती है, कैसे बनती है, कैसे मैं बनाता हूँ, मेरे वीडियोस की भी आप देख सकते हैं, मेरी जो थंबनेल है कैसे बनाता हूँ, उसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए कॉमेंट बॉक्स में बता दीजिए। इसमें बताने जाऊँगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। और अगर आप ऐसे ट्यूटोरियल्स चाहते हैं तो YouTube के ऊपर भी सर्च कर सकते हैं, बहुत लोग बनाते हैं, बट स्पेसिफिकली मैं कैसे बनाता हूँ वो जानना है तो आपको कॉमेंट करना पड़ेगा। मैं कॉमेंट करेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। ये मेरी थंबनेल से आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो मैं इस हिसाब से बनाता हूँ। तो ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है, ये दो चीज़ से ही आदमी क्लिक करेगा। भैया जब क्लिक करके देखेगा तभी तो आपका एंगेजमेंट या आपका जो कंटेंट है वो ध्यान में आएगा। तो ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट है। उसके बाद रैंक में कैसे जाता है वीडियो, रैंक में जाने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, कोई भी वीडियो को जब आप अपलोड करते हैं आपको ये सारी चीज़ें फिल करनी होती है। तो यहाँ पे एक टूल है वीड आई क्यू का, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है और इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। ये पूरा फ्री है, उसके ऊपर अलग से ट्यूटोरियल आप चाहे तो YouTube पे देख सकते हैं, बहुत सारे वीडियोस है वीड आई क्यू के ऊपर। तो वीड आई क्यू का टूल जैसे आप डालेंगे आपको यहाँ पे एक स्कोर दिखाता है कि आपका जो एस ई ओ स्कोर है, जिसको बोलते हैं सर्च इंजिन ऑप्टिमाइजेशन, तो ये आपको करना बहुत ज़रूरी रहता है। तो इससे आपको आइडिया लगता है कि आपका जो वीडियो का स्कोर है वो क्या है। देखिए यहाँ पे वीड आई क्यू का स्कोर दिख रहा है 53.7, 50 के ऊपर रहता है तो अच्छा माना जाता है। एक्शनेबल स्कोर 50 में से 48.7, ये जनरली 40 से ऊपर रहना चाहिए। जब आप फील करते हैं तब यही स्कोर आपको दिखाता है। तो इस स्कोर के हिसाब से आपको यहाँ पे टाइटल्स, थंबनेल्स वगैरह डालने हैं। तो देखिए थंबनेल्स में मैंने डाल दिया। अब टाइटल्स में जो सिलेक्ट करूंगा उसमें मेरा कीवर्ड आना चाहिए। मेरा यहाँ पे मेन कीवर्ड है डबल योर मनी, है ना, 5 ways to double your money, ये मेरा कीवर्ड है। तो ये कीवर्ड मुझे हर जगह यूज़ करना है, मेरे को टाइटल में यूज़ करना है, मुझे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में यूज़ करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यूज़ किया है। इसके बाद में आ, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो आती है टैग। ये टैग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये टैग में भी आपका कीवर्ड जो है वो आना चाहिए। जैसे यहाँ पे top 5 ways to double your money. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो वीड आई क्यू का एप्लीकेशन है वो यहाँ पे मुझे राइट टाइम जो मेरा रैंक है वो भी दिखाता है। अगर कोई भी ये सर्च टर्म क्लिक करेगा तो मेरा सबसे पहले नंबर पे ये वीडियो आ रहा है। तो इससे भी आपको फ़ायदा होगा, आपको आइडिया लगेगा कि यहाँ पे आपका वीडियोस क्या परफॉर्म कर रहा है, कैसे परफॉर्म कर रहा है। तो ये टैग कैसे लगते हैं, कि टैग कैसे आप डाल सकते हैं, उसके ऊपर भी आप अलग से वीडियो बना सकते हैं, आप चेक कर सकते हैं YouTube के ऊपर बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं। अगर आप मेरे से चाहते हैं तो कॉमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं इसके ऊपर भी अलग से एक वीडियो लेकर के आऊँगा। बट ये जो वीड I का टूल है वो आपको सजेस्ट भी करता है कि किस टाइप के टैग आपको यहाँ पे डालने चाहिए। लेकिन ये टैग कैसे सजेस्ट करता है, वो टैग सजेस्ट करता है आपके टाइटल से। तो आपका टाइटल आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट डालना है। टाइटल में आपका जो मेन कीवर्ड है वो आ जाना चाहिए और उसी के बेसिस पे आपको यहाँ पे वो टैग सर्च टैग बताता है। तो ये जो तीन चीज़ है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आप जैसे ही भर दोगे आपको यहाँ पे एक्शनेबल स्कोर दिखेगा और इसी के बेसिस पे आपका जो वीडियो है वो सर्च में जाता है। सर्च में जाएगा तब सर्च से व्यू आते हैं और जब आ, कोई भी वीडियो के ऊपर में ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, एंगेजमेंट ज़्यादा हो जाती है, तब ब्राउज से व्यूज़ आते हैं, आपके सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं तब भी ब्राउज से व्यू आते हैं। अब बात करते हैं कि सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ते हैं और पैसे कैसे मिलते हैं, सब्सक्राइबर्स से मिलते हैं या व्यूज़ से मिलते हैं। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अब छोड़ के मत जाना क्योंकि ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि पैसे कैसे बनते हैं यार। तो पैसे यहाँ पे सब्सक्राइबर्स से नहीं बनते हैं, पैसे व्यूज से बनते हैं। तो सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ते हैं? सब्सक्राइबर्स मैंने आपको बता दिया, व्यूज आएंगे तभी सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे। बट सब्सक्राइबर बढ़ने से फायदा क्या है? आपका सब्सक्राइबर बेस जैसे जैसे बढ़ेगा YouTube आपको एक अलग कैटेगरी देगा और आपका वीडियो जो है इमीडिएट दूसरे लोगों को दिखाना चालू करेगा। तो जब भी आप नया वीडियोस डालोगे आपको कुछ व्यूज इमीडिएट आ जाएंगे। जैसे दस हज़ार सब्सक्राइबर्स आपके हो गए तो आप जैसे वीडियोस डालोगे ना सौ दो सौ व्यूज तो ऐसे ही आ जाएंगे, इमीडिएटली आ जाएंगे एक दो घंटे के अंदर। फिर आपके बी दो हज़ार बीस हज़ार सब्सक्राइबर हुए, तीस हज़ार, एक लाख सब्सक्राइबर तक पहुंच गया, तो आप जैसे वीडियोस डालोगे ना आपको दो तीन हज़ार व्यूज तो ऐसे ही आ जाएंगे, इमीडिएटली आ जाएंगे। तो आपको एक कैटेगरी प्रोवाइड की जाती है, इसके लिए सब्सक्राइबर इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, जब भी आप वीडियोस डालते हैं, मान लीजिए मैं एक वीडियोस डाला, अट्ठाईस हज़ार लोगों तक मेरा वीडियोस पहुंच रहा है, उसमें से पांच से दस परसेंट ऐसे लोग होंगे जो इस वीडियो को क्लिक करेंगे, उसको इंटरेस्ट आएगा, तो आपको ऐसे भी व्यूज बढ़ेंगे। तो ये एक व्यूज बढ़ाने का मशीन है आपका सब्सक्राइबर्स। सब्सक्राइबर्स से तीसरा एक फायदा ये भी है कि आपको ब्रांड अप्रोच करेगी। आपके तीस हज़ार सब्सक्राइबर है, भैया मेरा ये जो ब्रांड है इसको आप प्रमोट कर दीजिए, मैं इसके लिए आपको पैसे दूंगा। ये हो गया अफिलिएट तरीका जिससे पैसे कमाए जा सकते हैं। मैं आपको अलग से बताऊंगा कि इसमें पैसे किस किस हिसाब से कमाए जाते हैं। तो सब्सक्राइबर्स इसके लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे दूसरी चीज़ है व्यूज़। तो व्यूज़ से पैसे कैसे बनते हैं? देखिए व्यूज़ से ही पैसे बनते हैं। चलिए अब मैं आपको पैसे कैसे बनते हैं वो दिखा देता हूँ। तो अर्निंग सेक्शन में आप जाएंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा अर्निंग सेक्शन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अर्निंग सेक्शन के अंदर ये पांच तरीके से पैसे कमाए जा सकते हैं YouTube के ऊपर में। बट इसके लिए पार्टनर प्रोग्राम के अंदर में आपको एंट्री होना बहुत जरूरी है। यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम बोला जाता है और यूट्यूब पार्टनर प्रोग्राम के लिए आपको एप्लीकेशन देने के लिए आपके पास में मिनिमम कुछ क्राइटेरिया होना चाहिए। क्या क्राइटेरिया होना चाहिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वैसे मेरी ये चैनल मोनेटाइज है, बट आपको मैं एक मेरी दूसरी चैनल पे लेके चलता हूं जहां पे वो चैनल मोनेटाइज नहीं है अभी, उसमें चार सौ तेरह ही सब्सक्राइबर है, तो उसमें अभी अर्निंग चालू नहीं हुई है। तो मैं आपको वहां पे बता देता हूं कि आप अगर ऐसे चालू कर रहे हैं तो आपके लिए क्या क्राइटेरिया रहेंगे जब आपकी अर्निंग चालू होगी। तो यहाँ पे आप नीचे थोड़ा जाएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे सिंपली आपको अर्निंग सेक्शन में आना है। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको अर्निंग चालू होने के लिए अगर आप हॉरिजॉन्टल वीडियोस बनाते हैं तो उसमें आपको एक हज़ार सब्सक्राइबर मिनिमम होने चाहिए और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम आपका पूरा होना चाहिए। ये दो चीज़ होगी तभी आपका जो YouTube पार्टनर प्रोग्राम है उसके लिए आपको एप्लीकेशन आएगा, फिर आप अप्लाई करेंगे और आपका जो एड्स आनी है वो चालू हो जाएगी। अगर आप शॉर्ट्स बनाते हैं, वर्टिकल वीडियोस बनाते हैं, तो उसके लिए आपको मिनिमम दस मिलियन व्यूज़ चाहिए। दस मिलियन व्यूज़, इसके, इसके अंदर में कोई भी वॉच टाइम जो है वो नहीं है, सिर्फ दस मिलियन व्यूज़ आपको चाहिए। अब आप बोलेंगे यार ये एक हज़ार सब्सक्राइबर्स मैं कब बना लूँगा, चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम मैं कब करूँगा? तो उसके लिए मैं आपको फिर से लेके चलता हूँ मेरी मेन YouTube चैनल पे और आपको मैं दिखाता हूँ कि कितना इजी है। चलिए देख लेते हैं। सिर्फ एक वीडियो आपका ये सारा चीज़ ख़त्म कर सकता है। और आपको फिर से वही वाला वीडियोस मैं दिखाना चाहता हूँ जो वीडियो मैंने अभी आपको दिखाया था। तो इस वीडियो के ऊपर फिर से क्लिक कर लेते हैं और ये वीडियो का आप थोड़ा सा नज़र डालिए। यहाँ पे सिर्फ एक वीडियो ने नौ हज़ार सब्सक्राइबर बना के दिए हैं और इकतालीस हज़ार घंटे का वॉच टाइम दिया है। इस एक वीडियो ने सारी YouTube की जो पॉलिसीज है या टर्म्स है या जो रिक्वायरमेंट्स है उसको ख़त्म कर दी है। तो ऐसा नहीं है, अगर आपके एक दो वीडियो भी चल गए तो आपका एक क्राइटेरिया जो है बहुत बढ़िया तरीके से कंप्लीट हो जाने वाला है। बट स्टार्टिंग में स्ट्रगल करना पड़ेगा, आपको छः महीना भी लग सकता है, बारह महीना भी लग सकता है। मेरे को खुद को पार्टनर प्रोग्राम में एंट्री के लिए बारह महीना लगे था। जैसे मैंने आपको बताया मैं कंसिस्टेंट नहीं हूँ वीडियो बनाने के लिए, जब मेरा मूड होता है या जब मेरे को टाइम मिलता है तब मैं वीडियो बनाता हूँ। बट अगर आप कंसिस्टेंट है, आप रेगुलरली वीडियो डालते हैं तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। और मुझे लग रहा है कि आसान है, तीन महीने से छः महीने के अंदर आप इसमें घुस सकते हैं और पैसा कमाना चालू कर सकते हैं। चलिए फटाफट से देख लेते हैं कितने तरीके से आप YouTube पे पैसा कमा सकते हैं। पहली चीज़ तो है वॉच पेज एड। अब ये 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 चीज़ क्या है तो आपको मैंने बता देता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए कोई भी एक वीडियो के ऊपर आप क्लिक करते हैं, मान लीजिए ये जतिन अरोरा का चैनल है, मैं इसके ऊपर क्लिक कर लेता हूँ और जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ आप देखेंगे यहाँ पे एक एडवर्टाइजमेंट आया। ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये एडवर्टाइजमेंट से पैसा मिलता है। अब मान लीजिए ये जो एडवर्टाइजर है जिसने इस एड को चलाया है वो एक हज़ार व्यू के मान लीजिए डेढ़ सौ रुपये दे रहा है, वो दे रहा है किसको, YouTube को। अब YouTube क्या करेगा, उसमें से पचास साठ रुपए अपने पास रख लेगा ये पूरा चीज़ को मैनेज करने के लिए, और बाकी के जो अस्सी नब्बे रुपए है वो ये जतिन अरोरा को दे देगा। ठीक है, तो इस हिसाब से जतिन अरोरा पैसा कमाएगा। एक हज़ार व्यू पे साठ सत्तर रुपए या अस्सी रुपए जो भी एडवर्टाइजर पे कर रहा है उस हिसाब से वो पैसा कमाएगा। तो ये जो चीज़ है उसको बोलते हैं वॉच पेज एड। और ये पांचों चीज़ में सबसे ज़्यादा पैसा यहाँ पे बनता है वॉच पेज एड में। तो उसके लिए आपको पार्टनर प्रोग्राम में आना बहुत जरूरी है। उसके लिए आपको मैं दो क्राइटेरिया बताया, एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम, ये आपका होना जरूरी है। अब दूसरा चीज़ है शॉर्ट फीड्स एड। अब शॉर्ट फीड एड क्या है, जो आप वर्टिकल वीडियोस देखते हैं वहां पे ऐसी एडवर्टाइजमेंट नहीं आती, उसमें बीच बीच में कभी कभी कहीं कहीं पे एक छोटी सी एडवर्टाइजमेंट आती है और उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो उसके आजू बाजू वाले जितने भी शॉर्ट्स फीडर है उसको पैसा मिलता है। अब ये दोनों में किस में ज़्यादा पैसा मिलता है वो भी आपको एक अलग से दिखा देता हूँ इसके बाद में।
तीसरी चीज़ है मेंबरशिप। अब मेंबरशिप क्या चीज़ है कि आप यहाँ पे अपने मेंबर्स को कुछ स्पेशल चीज़ दे सकते हैं। मान लीजिए कमेंट में अगर आपने मुझे कमेंट किया तो मैं आपका इमीडिएटली रिप्लाई दूंगा, या आपको मैं कुछ बैज दूंगा, या आपको मैं ईमेल सर्विस प्रोवाइड कराऊंगा। तो ऐसी जो चीज़ है, ऐसा एक पैकेज बना सकते हैं आप। आ, कैसा पैकेज रहता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो मैंने खुद अपनी चैनल पे बनाया। तो मेंबरशिप में आप जाएंगे तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मेंबरशिप लेवल को मैं क्लिक करता हूँ। मैंने तीन मेंबरशिप पैकेज बनाए हैं। यहाँ पे प्राइम स्टार में एटी नाइन रुपीज़ रखे हैं पर मंथ, जो भी सब्सक्राइब करेगा वो मेंबर को देना होगा। यहाँ पे राइजिंग स्टार में वन फिफ्टी नाइन और वन नाइन्टी नाइन सुपर स्टार में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने क्या क्या ऑफर किया। मेंबर्स ओनली पोल्स ऑफर किए, early access to new videos, जो भी मैं न्यू वीडियोज़ बनाऊंगा वो इमीडिएटली इसके पास सबसे पहले जाएंगे। आ, उसके बाद प्रायोरिटी रिप्लाई टू कमेंट, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं उसका प्रायोरिटी रिप्लाई दूंगा। उसके लिए आपको देने पड़ेंगे एट्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ। अगर कोई ऐसा जो व्यूअर्स है वो मेंबरशिप लेता है तो उससे भी आप पैसे कमा सकते हैं। तो ये हो गया तीसरा तरीका जिससे आप पैसे कमा सकते हैं। और इसके अलावा जो यहाँ पे चौथा तरीका है वो है सुपर्स। सुपर्स क्या होता है, जैसे आप देख सकते हैं लाइव स्ट्रीम के अंदर, लाइव स्ट्रीम जब होती है, गेमर्स जो लाइव स्ट्रीम करते हैं वहां पे सुपर्स से आप कुछ पैसा उसको डोनेट कर सकते हैं। और ये सिर्फ लाइव स्ट्रीम वाले के लिए, अगर आप ऐसे वीडियोस बनाते हैं, सिर्फ वीडियोस बना के इसमें अपलोड करते हैं तो आई थिंक सुपर्स का कोई यहाँ पे इतना खेला नहीं है, बट इससे भी बहुत सारे पैसे बनते हैं। और ये पांचवा चीज़ जो अभी अभी लॉन्च हुआ है वो शॉपिंग। शॉपिंग के अंदर क्या होता है कि आप मान लीजिए कोई अपनी खुद की प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, तो ऐसे प्रोडक्ट्स के लिए आप यहाँ पे खुद का स्टोर बना सकते हैं। आप यहाँ पे कनेक्ट स्टोर में देखेंगे तो ये तीन स्टोर यहाँ पे आप बना सकते हैं, जिसमें शॉपिफाई के ऊपर आप खुद का स्टोर बना के ऐसी प्रोडक्ट्स जो है आपके वीडियो के साथ लिंक कर सकते हैं, और कोई भी बंदा उस प्रोडक्ट को खरीदता है तो वहां पे आपको डायरेक्ट कमीशन मिल सकता है। यहाँ पे हालांकि जो अमेजोन और जो फ्लिपकार्ट ऐसी फेमस स्टोर्स है वो अवेलेबल नहीं है, तो उसके लिए भी आप अफिलिएट से पैसा कमा सकते हैं, जो छठी चीज़ है और बहुत लोग इससे पैसा कमाते हैं, जिसको बोलते हैं अफिलिएट मार्केटिंग। अफिलिएट मार्केटिंग में क्या होता है, आप जीरो डेज से पैसा कमा सकते हैं। अफिलिएट मतलब रेफरल। मान लीजिए आप आपने मान लीजिए मोबाइल खरीद लिया, ठीक है, आप अपने YouTube चैनल के ऊपर इसका रिव्यू कर सकते हैं, अनबॉक्सिंग कर सकते हैं, बहुत अच्छा मोबाइल है ऐसा ऐसा, और आप अपने जो व्यूअर्स है उसको बोल सकते हैं आप इसको मोबाइल को ले सकते हैं। इस मोबाइल को आप लेने के लिए नीचे और जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसके ऊपर में आप क्लिक करके इस मोबाइल को ले सकते हैं। तो जैसे ही बंदा उस लिंक से खरीदेगा आपको पाँच पाँच परसेंट का कमीशन मिल जाएगा। तो ये कमीशन जो है पाँच परसेंट से लेकर अट्ठारह परसेंट तक रहता है। अमेजोन अफिलिएट्स, फ्लिपकार्ट अफिलिएट्स के जरिए आप यहाँ पे पैसा कमा सकते हैं। आप मेरा जो वीडियो है उसका डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं, अमेजोन की बहुत सारी लिंक मिल जाएगी, उससे भी आप खरीद सकते हैं, तो उससे भी कुछ कमीशन मेरे को मिलता है। तो आप YouTube के ऊपर मान लीजिए आप का भी पार्टनर प्रोग्राम के अंदर एंट्री नहीं हुआ है, तो स्टार्टिंग के जो टाइम है वहां पे भी आप इस हिसाब से पैसा कमा सकते हैं अमेजोन अफिलिएट से। अगर आप अमेजोन अफिलिएट कैसे यूज करते हैं उसके ऊपर अलग से वीडियो चाहते हैं, मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, क्योंकि अफिलिएट का अर्निंग जो होता है ना बहुत ही तगड़ा रहता है, तो उसके ऊपर भी मैं अलग से वीडियो बना सकता हूं अगर आप चाहते हैं तो। तो अर्निंग जो होती है बेसिकली इतने तरीकों से होती है YouTube के ऊपर, और इसके अलावा भी बहुत सारी अर्निंग सोर्सेस है, जैसे मान लीजिए आप एक ट्यूटर है, आप टीचिंग कराते हैं, आप कुछ कोर्सेज डिजाइन करके इसके ऊपर सेल कर सकते हैं, आप अपनी खुद की प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। ऐसे अनलिमिटेड तरीके हैं, आप इसके थ्रू, YouTube के थ्रू पैसा कमा सकते हैं। अब बात आती है YouTube पे वीडियोस, मतलब वीडियो शूट कैसे करें। तो वीडियो शूट करने के लिए जैसे मैंने आपको बताया इस पे एक रुपया खर्चा नहीं करना है आपको। तो उसके लिए सिंपली आप क्या कर दीजिए, अपना जो कैमरा है ना इसको यूज करिए। पीछे जो कैमरा है ना बहुत बढ़िया कैमरा है, इसमें आप मिनिमम अभी तो 16 मेगापिक्सल, 50 मेगापिक्सल, 30 मेगापिक्सल, बहुत बड़े बड़े कैमरा साइज आ गया। इसको सर सिर्फ ऐसा टिल्ट कर दीजिए और शूटिंग चालू कर दीजिए। इसके लिए आप एक छोटा सा ट्राईपोड का खर्चा कर सकते हैं जो 200, 300, 400 रुपये में आता है। उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख सकते हैं। तो ऐसे ट्राईपोड से आप रख दीजिए यहाँ पे और शूट कर लीजिए अपना वीडियो, जो भी बोलना है बोल दीजिए। अब बात आती है वीडियो एडिटिंग की, तो वीडियो एडिटिंग के लिए भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं। तो वीडियो कैसे बनाते हैं उसके ऊपर अलग से वीडियो चाहिए तो भी कमेंट में बता दीजिए, क्योंकि इतने सारी चीज़ मैं इस वीडियो में कवर नहीं कर सकता। बट आपको सिंपली बता देता हूँ, वीडियोस बनाना बहुत ही ईजी है। खाली आपके पास टॉपिक रहना चाहिए, अच्छा टॉपिक है, सीधा वीडियो ऐसे घुमाइए, बोलते जाइए और इसके बाद अलग से वीडियो एडिटिंग करिए, जिसका जो जो जगह पर आपको फोटोज डालने हैं फोटो डाल दीजिए। वीडियो एडिटिंग के लिए थोड़ा सीखने के लिए टाइम लग सकता है, बट उसके लिए भी YouTube के ऊपर बहुत सारे फ्री कोर्सेज है, आप उसको देख के वीडियो एडिटिंग सीख सकते हैं। तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, वीडियोस बनाना बहुत ईजी है, आप उसको सीख सकते हैं YouTube के ऊपर में। बट अभी जो नेक्स्ट चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि पैसे जो है 1000 व्यूज़ पे कितने मिलते हैं, और सबसे ज़्यादा मैंने जैसे बताया वॉच पेज एड पे आपको ज़्यादा पैसे मिलते हैं, शॉर्ट फीड पे कैसे कितने पैसे मिलते हैं, तो 1000 व्यूज़ पे कितने पैसे मिलते हैं वो भी अभी आपको दिखा देता हूं। तो इसके लिए फिर से आप चलते हैं एनालिटिक्स के ऊपर में और यहाँ पे फिर आ जाते हैं रेवेन्यू सेक्शन के अंदर में, और आपको यहाँ पे मैं थोड़ा सा नीचे लेके चलता हूँ। तो आप देख लीजिए यहाँ पे व्यूज़ मेरे आए हैं 2 लाख और revenue for every thousand views मुझे मिले हैं एक सौ एक रुपये। ये है 28 दिन का, यानी कि ये महीने का, जिसमें मुझे 1000 व्यू पे मिले हैं एक सौ दो रुपये अराउंड। बट ये डिफर कर सकता है, अगर आपकी एंटरटेनमेंट की चैनल है तो आपको 1000 व्यू पे 30-40 रुपए मिलेंगे। अगर आपकी मोबाइल या टेक्नोलॉजी की चैनल है तो आपको 1000 व्यूज़ पे 60-70 रुपए मिल सकते हैं। लेकिन मेरा ये जो चैनल है फाइनेंस रिलेटेड है, टेक्निकल चैनल नहीं है, फाइनेंस रिलेटेड है, पर्सनल फाइनेंस, जिसमें एडवर्टाइजमेंट बहुत महंगी आती है। तो यहाँ पे मुझे जो 1000 व्यू है उसके 102 रुपये मिल रहे हैं। और शॉर्ट्स की बात करें तो शॉर्ट्स पे अगर आप देखेंगे तो 140 व्यूज़ के पॉइंट फिफ्टी थ्री, मान लीजिए मैं आपको थंब रूल बता देता हूँ, अगर आपके चैनल पे 10,000 व्यूज आ रहे हैं तो सिर्फ आपको 4 रुपए मिलने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही कम अर्निंग है। बट शॉर्ट्स पे क्या होता है, शॉर्ट्स पे व्यूज बहुत ज़्यादा आते हैं तो आपके सब्सक्राइबर्स बहुत तेजी से बढ़ते हैं और व्यूज तो बहुत ज़्यादा आते हैं, ये मतलब उस पर 1 मिलियन 10 मिलियन व्यूज लेना बहुत ही ईजी रहता है। तो इसके लिए लोग शॉर्ट्स भी ज़्यादा बनाते हैं सब्सक्राइबर्स गेन करने के लिए। बट आपका जो मेन टॉपिक होना चाहिए, मेन जो वीडियोज होना चाहिए वो हॉरिजॉन्टल वाला रहना चाहिए, तभी आपका पैसे बनेंगे। अब यहाँ पे और एक सेक्शन है कस्टमाइजेशन। इस कस्टमाइजेशन सेक्शन में आप आके अपनी चैनल की ब्रांडिंग कर सकते हैं, जहां पे आप अपना जो थंबनेल जो प्रोफाइल पिक्चर उसको चेंज कर सकते हैं, बैनर को चेंज कर सकते हैं, आप वाटरमार्क को चेंज कर सकते हैं। इसके साथ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो सारी आप यहाँ पे चैनल की चेंज कर सकते हैं। वो कहाँ पे दिखेगी वो बता देता हूँ। आप योर चैनल पे जाएंगे यहाँ पे, तो योर चैनल के अंदर में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी एक चैनल जो है उसका एक लुक आता है। ये देख लीजिए आप, यहाँ पे आपकी जो चैनल है वो सारी चैनल की सारी चीज़ दिखने वाली है।
नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि होम लोन का जो प्री पेमेंट होता है उस प्री पेमेंट को कैसे।
यहाँ पे प्रोफाइल फोटोज दिखने वाला है, सॉरी आपके जो प्रोफाइल्स फोटो है यहाँ पे दिखने वाला, आपके चैनल का नाम दिखेगा, कितने सब्सक्राइबर है, इसका जो बैनर है वो दिखेगा। तो ये सारी चीज़ जो है वो यहाँ पे दिख, दिखने वाली है और ये आपके व्यूअर्स को दिखती है। इसके लिए आप इसको कस्टमाइज भी यहाँ पे कर सकते हैं। आशा है आपको यहाँ पे सारी चीज़ समझ में आ गई होगी। फिर भी आपको कुछ डाउट है तो मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना। और आपको मैं रियली बता रहा हूँ, अगर आप रियली सेकंड इनकम जनरेट करना चाहते हैं तो YouTube से आप चालू कर सकते हैं। कुछ भी डाउट्स आता है मुझे कमेंट करते रहिए, मैं आपको बताता रहूंगा। ये वीडियो में बस इतना ही, मिलता है आपको और किसी नई वीडियो में, तब तक stay healthy, stay invested, good bye and जय हिंद।